आज की इस एपिसोड में हम बात करने वाले हैं gtl infra stock के बारे में। इस स्टॉक के रिजल्ट को लेकर के पहले ही हमने आपसे कहा था कि रिजल्ट एज एक्सपेक्टेड आपको बेटर देखने को नहीं मिलेगा और वैसे ही हमने देखा कि रिजल्ट अच्छा नहीं था। रिजल्ट के एक दिन बाद ही एक बड़ी खबर न्यूज ट्रेंड होते हुए दिख रही है, जो डॉट के सेक्रेटरी ने कहा है कि राजा रमन ने कि 5G की रियलिटी आपको 2022 में ही श्योरली देखने को मिलेगा और इसका इम्पैक्ट 5G related जितने भी स्टॉक है उस पर श्योरली देखने को मिलने वाला है। वो चाहे एचएफसीएल हो या फिर gtl infra, श्योरली ये सभी स्टॉक रिवार्डेड होते हुए दिखेंगे। इससे पहले भी हमने कहा कि टावर को लेकर के अब गवर्नमेंट से कुछ स्वीकृति की जरूरत नहीं है। हंड्रेड रुपया के स्टैम्प पेपर बनाने के बाद भी जो छोटी कंपनियां हैं वो टावर लगा सकती है। तो पर्सनली gtl infra को लेकर के व्यू बुलिश है। शॉर्ट टर्म में थोड़ा बहुत करेक्शन एक रुपया दस पैसे तक का दिख सकता है, लेकिन अगर बात करें मोर देन सिक्स मंथ के लिए तो श्योरली ये स्टॉक चार रुपये से पांच रुपये तक के लेवल्स टच कर सकते हैं, क्योंकि जो फ्यूचर है वो बहुत ब्राइट है और इस फाइव जी के सबसे बेनिफिशरी स्टॉक अगर आप देखें तो gtl infra होते हुए दिखेगा। I know कि ये फंडामेंटली डिजर्व नहीं करता है, लेकिन जिस प्रकार से फाइव जी की न्यूज ट्रेंड होते हुए दिख रही है, ये stock surely next one to two year के लिए एक स्ट्रॉन्ग बाइंग अपॉर्चुनिटी दिख रही है, जहां रिस्क बहुत मिनिमम और रिवार्ड काफी ह्यूज दिखता है। लेकिन साथ में आपको याद रखना चाहिए कि कैपिटल एलोकेशन श्योरली आपको पता होना, होना चाहिए। हंड्रेड परसेंट कैपिटल एलोकेट ऐसे स्टॉक में नहीं करना चाहिए जो फंडामेंटली डिजर्व नहीं करता है। लेकिन श्योरली चार से पांच तक के लेवल अगले दो साल में इस स्टॉक में आपको देखने को मिल सकता है।